हिंदी सिनेमा अपने जीवन के सौ सावन देख चुका है। दादा साहेब फाल्के की फिल्में जन्म शताब्दी मना चुकी हैं। हिंदी सिनेमा को Bollywood के नाम से पहचान मिल चुकी है। सौ साल का सुनहरा सफर शान से गुजरा है। फिल्म राइटर्स ने हर विषय पर कहानियां लिखी हैं। निर्माता निर्देशकों ने सामाजिक और मनोरंजन की चेतना जगाने वाली फिल्में बनाई हैं। फिल्म मदर इंडिया औरत के संघर्ष का प्रतीक है, इंसानियत, मानवता का संदेश देती है। मुगले आजम मुगल काल की शान शौकत को दिखाती है। ताजमहल शाहजहां और mumtaz की मोहब्बत की याद दिलाती है। दीवार कानून और मुजरिम का फर्क समझाती है। शोले डाकुओं का खौफ बढ़ाती है। दिल वाले दुल्हनिया ले जाएंगे रोमांस करना सिखाती है। Bollywood की इन फिल्मों ने सफलता के रिकॉर्ड बनाए हैं और खूब पैसे कमाए हैं। हिंदी सिनेमा समाज का आईना होता है। इस आईने में एक तस्वीर, एक किरदार ऐसा भी दिखाई देता है जिसे देखकर हैरानी होती है। जंगल का एक आदमी जो जानवरों के साथ रहता है, उनकी भाषा बोलता है, जिसे हम टारजन कहते हैं। टारजन का नाम सुनते ही Hemant Birje का चेहरा याद आने लगता है। ज्यादातर लोग यही समझते हैं कि Hemant Birje Bollywood का पहला टारजन है, लेकिन यह जानकारी सही नहीं है। इस फिल्म से पहले एक नहीं, करीब बारह से ज्यादा फिल्में टारजन के नाम पर बन चुकी हैं। आज हम अपने दर्शकों को उन सब टार्जनों के बारे में बताएंगे जो जंगल से निकलकर सिनेमा के रुपहले पर्दे तक आ गए और हीरोइन के साथ गाना गाकर दर्शकों का दिल लुभाने में कामयाब भी हुए। जंगल के हीरो जो सिल्वर स्क्रीन पर मंगल मना रहे हैं, उनमें पहला नाम है तूफानी टारजन। Bollywood की पहली tarzan film को होमी वाडिया ने बनाया था। मोहम्मद रहमानी टारजन की भूमिका में नजर आए। उनके साथी कलाकार थे बोमन श्राफ, गुलशन, चंद्रशेखर, नजीरा, दलपत और दिलावर खान। फिल्म तूफानी टारजन उन्नीस सौ सैंतीस में रिलीज हुई और दर्शकों का मनोरंजन करने में सफल हुई। तूफानी टारजन की सफलता से उत्साहित होकर बसंत पिक्चर्स और होमी वाडिया ने फिल्म जिम्बो बनाई, जो उन्नीस सौ अट्ठावन में रिलीज होकर सिनेमा घरों तक पहुंची। टारजन के नाम से बनने वाली ये दूसरी फिल्म थी। जिम्बो के कलाकारों में आजाद, चित्रा, कृष्णा कुमारी, अचला सचदेव और बी एम व्यास थे। फिल्म की कामयाबी ने जंगल में धूम मचा दी, इसलिए हिंदी सिनेमा के बहुत से निर्माता निर्देशक अपना कैमरा लेकर जंगल में आ गए और टारजन को ढूंढने लगे। नतीजा ये हुआ कि निर्देशक राधाकांत ने टारजन और जादूगर नाम से एक शानदार फिल्म बनाई, जो उन्नीस सौ तिरसठ में पर्दे पर आई। इस फिल्म में सुरेश तलवार ने संगीत दिया था और कलाकारों में आजाद, ईरानी, चित्रा और टुनटुन के नाम सबको याद हैं। फिल्म टारजन और जादूगर का जादू दर्शकों को खूब पसंद आया। उन्नीस सौ तिरसठ में एक और फिल्म टारजन के विषय पर बनी, जिसने हिंदी सिनेमा में तहलका मचा दिया। फिल्म का नाम था टारजन गोरिल्ला। हिंद पिक्चर्स के बैनर में बनी इस फिल्म के निर्देशक प्यारे लाल थे। टारजन और गोरिल्ला में आजाद ईरानी, चित्रा, शीला कश्मीरी, नीलोफर और हेलन ने काम किया था। इन फिल्मों की सफलता ने जंगल में टारजन को ढूंढने वालों की भीड़ लगा दी थी। इस भीड़ में प्रोड्यूसर धनपत राय और डायरेक्टर बीजे पटेल भी शामिल थे। ये अपनी टीम के साथ फिल्म रॉकेट टारजन की शूटिंग करने जंगल पहुंच गए।
फ़िल्म रॉकेट टार्जन में श्री भगवान, शकीला बानो भोपाली, दलपत, रंजन कपूर और नीलोफर मुख्य भूमिका में दिखाई दिए। फ़िल्म रॉकेट टार्जन रॉकेट की स्पीड से शूट हुई और उन्नीस में थिएटर तक पहुँच गई। दर्शक भी रॉकेट की तरह भागकर सिनेमा घरों में आए और फ़िल्म रॉकेट टार्जन को सफल बनाकर चले गए। टार्जन जब रॉकेट में बैठ गया तो उसे जंगल से दिल्ली पहुँचने में देर नहीं लगी। टार्जन दिल्ली में इस नाम से एक बड़ी फ़िल्म बनी। इसके प्रोड्यूसर सुरिंदर कपूर थे, जो बोनी कपूर और अनिल कपूर के पिताजी हैं। टार्जन दिल्ली में इस फ़िल्म को केदार कपूर ने डायरेक्ट किया था। कलाकारों की सूची में Dara Singh का नाम सबसे पहले आता है, जो टार्जन दिल्ली में टार्जन बने हुए थे। उनके साथ अपने जमाने की टॉप हीरोइन mumtaz थीं। सहायक कलाकारों में बेला बोस, लता बोस और जीवन कला के नाम हैं। टार्जन दिल्ली में 1965 में रिलीज होकर सफल फ़िल्मों की श्रेणी में पहले स्थान पर है। टार्जन दिल्ली में आया तो उसका मुकाबला किंग कॉन्ग से हुआ। अमृत कला मंदिर की film tarzan and King Kong 1965 में कला मंदिर यानी सिनेमा घरों तक पहुँची। इसके निर्देशक ए शमशीर और संगीतकार रॉबिन बनर्जी थे। टार्जन एंड किंग कॉन्ग में रंधावा टार्जन बने हुए थे। mumtaz, बेला बोस, भगवान दादा, रुपेश कुमार और रंजन कपूर सहायक कलाकार की भूमिका में दिखाई दिए। फ़िल्म ने रिलीज होकर जबरदस्त सफलता पाई और टार्जन के नाम से की लाखों की कमाई। इससे प्रोत्साहित होकर Bollywood ने टार्जन पर और फ़िल्में बनाई, जिसमें अगला नाम टार्जन और जादुई चिराग का है। इस फ़िल्म के लेखक इकबाल नदीम और निर्देशक बाबू भाई भांजी थे। फ़िल्म टार्जन और जादुई चिराग को संगीत से सजाया था शफी शौकत ने। टार्जन और जादुई चिराग के कलाकार आजाद ईरानी, सुनीता, टुनटुन, बी एम व्यास, शकीला बानो भोपाली और जानी बाबू थे। टार्जन और जादुई चिराग ने 1966 में रिलीज होकर शहर वालों को हैरान कर दिया। मतलब जंगल के हीरो की कहानी शहर में सुपरहिट हो गई। टार्जन के जादुई चिराग से उसकी महबूबा निकली और फ़िल्म टार्जन की महबूबा बनकर सिनेमा स्क्रीन पर छा गई। फ़िल्मों के दीवाने टार्जन के साथ उसकी महबूबा को देखने सिनेमा हॉल में उमड़ पड़े। फ़िल्म के निर्माता लाला दिलीप और निर्देशक राम रसिला थे। टार्जन की महबूबा के कलाकार तबस्सुम, आजाद ईरानी, हबीब, रंजन कपूर और टुनटुन थे। टार्जन की महबूबा 1966 में रिलीज होकर सफलता का रिकॉर्ड बनाने में सफल रही। टार्जन की महबूबा इस फ़िल्म के बाद Bollywood में टार्जन को लेकर प्रतियोगिता शुरू हो गई। हिंदी सिनेमा का हर एक प्रोड्यूसर टार्जन के बारे में सोचना लगा। जयंत फिल्म्स वालों ने भी टार्जन के नाम की माला जपना शुरू कर दिया और महमूद के निर्देशन में फ़िल्म टार्जन और हरक्यूलिस बनाई, जिसमें हबीब, इंदिरा, मकबूल और बी एम व्यास ने काम किया था। फ़िल्म का संगीत मोमिन का था। टार्जन और हरक्यूलिस भी 1966 में रिलीज हुई और दर्शकों को सिनेमा घरों तक लाने में सफल रही। टार्जन जंगल से दिल्ली पहुँच गया। हरक्यूलिस से मिलने के बाद उसने शहर के रंग ढंग सीख लिए और जेम्स बॉन्ड की तरह टार्जन 303 बन गया।
भानु पिक्चर्स के बैनर में बनी फिल्म टारजन 303 के निर्देशक चंद्रकांत थे। हिंदी सिनेमा के मशहूर राइटर अजीज कैसी ने फिल्म को लिखा था। टारजन 303 के कलाकारों में चंदगी राम, शबनम, भूषण तिवारी, आजाद ईरानी और के एन सिंह थे। 1970 में फिल्म का प्रदर्शन हुआ। सिनेमा घरों के बाहर फिल्म देखने वालों का मेला लग गया। टारजन 303 जेम्स बॉन्ड के अवतार में लोकप्रिय हो गए। Bollywood में टारजन पर फिल्म बनाने की होड़ लग गई। टारजन मेरा साथी और टारजन और जलपरी ऐसी बहुत सी फिल्में बनी और रिलीज होकर सिनेमा के पर्दे पर आईं। इन सब फिल्मों की सफलता की दिलचस्प कहानियां हैं। इस माला के अंतिम मोती का नाम भी टारजन है। Bollywood की आखिरी सुपरहिट फिल्म टारजन के प्रोड्यूसर डायरेक्टर बी सुभाष थे। संगीत बप्पी लहरी का था। इसके हीरो Hemant birje और हीरोइन Kimi katkar थी। दोनों ही कलाकारों की ये पहली फिल्म थी। दिलीप ताहिल, ओम शिवपुरी, नरेंद्र नाथ और सुधीर सहायक कलाकार की भूमिका में नजर आए। फिल्म टारजन 13 दिसंबर 1985 को रिलीज हुई और रिलीज होते ही धूम मचा दी। फिल्म टारजन की सफलता ने धमाल कर दिया। फिल्म टारजन की सिल्वर जुबली धूमधाम से मनाई गई। फिल्म टारजन से Hemant birje और Kimi katkar बड़े कलाकार बन गए। Hemant birje हिंदी सिनेमा के रियल टारजन के रूप में स्थापित हो गए। टारजन को जंगल से थिएटर तक लाने का काम हिंदी सिनेमा ने किया। Bollywood का ये प्रयास सराहनीय है। MSK Digital Hindi cinema के सभी टारजनों के प्रति अपना आदर प्रकट करता है। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल MSK Digital को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स और शेयर करें। नमस्कार, धन्यवाद।